मैं नितिश जी का तेजस्वी जी का और सभी जो गन्मानने नेता उनके साथ आए हैं उनका तही दिल से शुक्रियादा करता हूं जो सुप्रीम कोट का अदेश आया था जिसमें सुप्रीम कोट ने सारी पावर्ज दिल्ली की चुनी हुई सरकार को दी थी उसके बाद उसके आठमे दिन का सुप्रीम कोट का अदेश आने के आठमे दिन आठ दिन के अंदर उन्होंने अध्यादेश जारी करके सुप्रीम कोट के आपफ़र को पलट दिया जुक्रि शरकार की सारे शक्तियाँ चीन ली सरकार को बिल्कुल पंगू बना दिया और सारी ताकत LG को दे दी कि अब LG दिल्ली चलाएंगे पांच-0 से जज्मेंट आया था, पांचों जज्यों समविधान पीठ ने जज्यों जज्यों को पलट दिया आठ दिन के अंदर, यह समविधान के खिलाफ है उसके बारे में नितिश जी आज आए थे और उनसे काफी डिटेल में चर्चा हुई उन्होंने पूरा पूरी तरह से समर्थन जाहिर किया कि ये उन्होंने वो हमारे साथ हैं दिल्ली के लोगों के साथ हैं और दिल्ली के साथ जो अन्याय किया है केंदर सरकार ने उन्होंने क से निवीदन किया कि अगर सारा विपक्ष एकठा हो जाता है नॉन बीजेपी सारी पार्टियां एकठी हो जाती है तो एक तरह से राज्यसभा के अंदर अगर ये इसको बिल के रूप में लेके आते हैं तो इसको बिल के रूप में हराया जा सकता है राज्यसभा के अंदर औ बहुत अच्छा तो हम लोग आये हुए थे यहां तो आये ही थे आप से मिलने के लिए और इनको कफी जो सुप्रिम कोट का फैसला हुआ बहुत अच्छा लगा और हम लोग तो देखते ही रहे अब उसके बाद जो कुछ भी करने की कोशी सो रही है के अंदर सरकार के द्वार यह तो एक बिशित्र बात है अब आप जरा सम्विधान को देख लिजिए क्या अधिकार है जब गर्मेंट बनाई जाती है इलेक्टिट सरकार बनती है तो उनको जो अधिकार दिया गया है उसको कैसे आप हटा सकते ऐसा तो कुछ नहीं है लेकिन अब किस तरह से हो रहा इ और किस तरह का महौल बन रहा है आप दिल्ली में इनको लोगों ने किस तरह से बहुमत दिया है और किस तरह से सब तरह से सब लोग साथ है और हम लोग इस बात को मानते है कि काम कर रहे हैं बहुत अच्छा काम कर रहे है और उसकार सुप्रिम कोर्ट का भी फैसला हो जाए तो राज सरकार को जो अधिकार है काम करने का उस काम को रोक दिया जाएगा ये सब तो बहुत ही आस्षिर्जिकाविस है तो यह हम लोग तो बिलकुल इनके साथ है और जो कुछ भी है हम लोग जो आगे भी जो मिटिंग करेंगे जो हम लोग कोसिस कर रहे हैं कि ज्यादा से ज्यादा विपक्षी पाटियां एक जुट हो जाए और मिल करके हम लोग पूरे देश में अभियान चलाएं हर राजी में अभियान चलाएं कि सब कुछ कानून का पालन होना चाहिए आपस में सब लोगों के बीच में प्रेम और भाईचारे का भाव होना चाहिए और जिस अगर इस तरह की कोई बात होगा तो यह जो पूरे तौर पर इनके साथ यह जो कह रहे हैं बिल्गव ठीक कह रहे हैं इनके शाथ नहीए तेजस्वी जी देखे सारी बाते मानने मुक्तमंत्री जी ने स्पश रूप से कही दिया है आज की मुलकात खास तोर पे इसलिए है कि जो लोक्तंत्र है लोक्तंत्र में चुनीवी सरकार को जो अधिकार मिले है और जिस प्रकार से जो नौन बीजेपी स्टेट में जिनकी भी गवर्मेंट है बीजेपी लगतार उनको तंग कर रही है परिशान कर दिये तो जो परिशानी अर्विन के जिवाल जी जेल रहे हम यहां पूरी तरीके से इनको समर्थन देने आए हैं कि इनके साथ अन्याय कर रही है केद्र की सरकार और जब सुप्रीम कोड का जब ज़ज किया जा रहा है या और दूसरे राज्यों में जिस प्रकार से केंद्र भेद भाव कर रही हैं उन राज्यों के साथ तो यह कहीं से भी नैपूर नहीं है लोगतंत पर यह साफ दिखाता कि खत्रा है यह लोग सन्विधान को बढलना चाहते हैं जो हरकिस हम लोग मिल करके हो करने के तो एक बात से पूरी तरीके से हम लोग विश्वास के साथ कह सकते हैं जितना भी अर्विद के जिवाल जी को सताएंगे तंग करेंगे यह उतने ही मजबूत होंगे और मैं पूर्ण विश्वास के साथ कह सकता हूं कि बीजेपी कभी बीडिली में वापसी नहीं कर है